दोस्कार दोस्तो स्वागत आपका अमारी यूट्यूब चैनल इंडियन गुर्मेंट जोब में दोस्तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें बेल आइकन को जुरूर दबाएं ताकि नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकी दोस्तो आज डारेक्टर स्टेट फोरेस्ट रिसर्च एंड ट्रेनिंग इंस्टिटूट राइप और शतिस गड़ दवारा 29 खाली पोस्तों पर यह बरती आई है तो इसमें जो पोस्त का नाम जो दिया गया है वो प्रोजेक्ट कंसल्टेंट एडवाइजर सेलरी इसमें एक लाग रुपे रहेगी खाली प पोस्ते हैं MSC, Forestry, Forestry, Farm Forestry, Botany यह आपकी qualification रहेगी इसके बाद जुनियर रिसर्च एसिस्टेंट में 16,000 प्लस 10% HR यह आपकी से दरी पोस्ते हैं इसमें MSC, Forestry, Farm Forestry, Horticulture, Agriculture यह आपकी qualification रहेगी और 10 साल का इसमें experience रहेगा फिल्ड एसिस्टेंट में 12,000 रुपे प्लस 10% HR यह आपकी सेलरी रहेगी इसमें खाली पोस्त रहेगी MSC, Biology, Forestry, Agriculture यह आपकी qualification और एक साल का research experience आपका इसमें रहेगा इसके बाद वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट इसमें 50,000 रुपे प्लस 10% HR यह आपकी सेलरी रहेगी एक खाली पोस्त है इसमें जोब की qualification रहेगी वो PhD, MSC, Forestry, Wildlife, Farm, Forestry Junior Research Fellow में 25,000 प्लस 10% HR यह एक खाली पोस्त है MSC, Forestry और Farm, Forestry, Environmental, Science, Wildlife यह qualification रहेगी आपकी Field Assistant में 15,000 प्लस 10% HR यह दो खाली पोस्त है MSC, Biology, Forestry, Agriculture यह आपकी qualification है Computer Operator में 13,780 रुपे पर मंद शेलरी रहेगी आपकी एक खाली पोस्त है इसमें Higher Secondary, Barmy Pass और साथ में Diploma in Computer Application, One Year Experience आपका Computer Typing Knowledge इंदे इंगलिस की उसके बाद Field Assistant में 15,000 प्लस 10% HR यह आपकी शेलरी रहेगी इसमें एक खाली पोस्त है B.Sc. Biology, Forestry, Agriculture यह आपकी qualification है Field Assistant में 5,000 प्लस 10% HR यह आपकी शेलरी रहेगी इसमें एक खाली पोस्त है Qualification सेम रहेगी और इसमें Computer Knowledge आपको नहीं चाहिए Junior Research फिलो में 25,000 प्लस 10% HR यह शेलरी एक खाली पोस्त है M.Sc. Forestry, Farm Forestry यह आपकी qualification रहेगी Wildlife Expert में 50,000 प्लस 10% HR यह आपकी एक खाली पोस्त है PhD, M.Sc. Forestry, Farm Forestry यह आपकी qualification रहेगी Junior Research Fellow इसमें 25,000 प्लस 10% HR यह शेलरी आपकी एक खाली पोस्त है M.Sc. Forestry, Farm Forestry यह आपकी qualification रहेगी Field Assistant में 15,000 प्लस 10% HR यह शेलरी आपकी दो खाली पोस्त है B.Sc. Biology, Forestry, Agriculture आपकी qualification रहेगी Computer Operator में 13,780 रुपे प्रमन्थ आपकी शेलरी रहेगी इसमें एक खाली पोस्त रहेगी Higher Scandry 10,000 प्लस 2 आपकी qualification Computer Knowledge Senior Research Assistant में 28,000 रुपे शेलरी प्लस 10% है एक खाली पोस्त है MSC, Forestry, Farm, Forestry, Agriculture यह आपकी qualification रहेगी Field Assistant में 15,000 प्लस 10% है चारे आपकी शेलरी इक खाली पोस्त है इसमें B.Sc. Biology, Forestry, Agriculture, qualification रहेगी आपकी Junior Research Assistant में 25,000 प्लस 10% है चारे शेलरी आपकी एक खाली पोस्त है MSC, Forestry, Farm, Forestry, Agriculture की रहेगी Field Assistant में 15,000 प्लस 10% है चारे एक खाली पोस्त है B.Sc. Biology और Computer Knowledge आपको इसमें साथ में रहेगी Field Assistant में 15,000 प्लस 10% है चारे एक खाली पोस्त है B.Sc. Biology इसके बाद Junior Research Assistant की एक खाली पोस्त है 25,000 प्लस 10% है चारे शेलरी रहेगी इसमें क्वालिफिकेशन आपकी MSC, Forestry, Farm, Forestry Field Supervisor, Cum Inspector इसमें 25,000 प्लस 10% है चारे शेलरी रहेगी आपकी एक खाली पोस्त है MSC, Forestry, Farm, Forestry, Agroforestry आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी Laboratory Assistant में 18,000 प्लस 10% है चारे शेलरी आपकी एक खाली पोस्त रहेगी MSC, Forestry, Farm, Forestry आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी Research Associate में 25,000 प्लस 10% है चारे शेलरी एक खाली पोस्त है MSC, Soil Science, Agriculture आपकी क्वालिफिकेशन रहेगी Junior Research Assistant में 16,000 प्लस 10% है चारे शेलरी एक खाली पोस्त है MSC, Soil Science, Agriculture, क्वालिफिकेशन Project Assistant में 12,000 प्लस 10% है चारे आपकी शेलरी रहेगी एक खाली पोस्त रहेगी इसमें BSC, Biology, Agriculture ये क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन के आपका नोलिज होनी चाहिए इसमें उसके बाद जो एज लिमिट के बारे में लोने दिया है वो अपर एज लिमिट जो रहेगी वो 32 साल रहेगी और ये SRF, Field Supervisor पोस्तों के लिए 32 साल एज रहेगी और JRF, Laboratory Assistant and FA इनके लिए 28 साल आपकी एज रहेगी एज की गणना एक 2019 के अनुसर की जाएगी SCST को 5 साल की एज में चूट दी जाएगी उसके बाद आपने apply कैसे करना है वो इनके official website दी गई है यहाँ www.sfrti.cg.gov.in और www.cgforest.com ये इनके official website रहेगी इन पे आप apply कर सकते हैं उसके बाद इनका ये postal address दिया गया है रायक्टर स्टेट फोरेस्ट रिसर्च एंड ट्रेनिंग इस्टिचूट जिरो पॉइंट नियर विधान सभा ब्लोवदा बाजार रोड रायपूर मनेंचासी कत्तिस ग्यारा चत्तिस गड़ और इस पे आपने registered post या speed post के माध्यम से अब ये इस address पे आपने अपना form बेजना है और इसमें last date जो रहेगी वो 16 बारा 2019 रहेगी 16 बारा से पहले आप अपने form इस address पे बेज सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ये नए update के साथ फिर अजिर होते हैं धन्यवाद 16 बारा से तूनД